Hello friends, welcome to the channel wikistudy. मेरा नाम है अजय शर्मा और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक न्यू लेक्चर जो कि है तापी रिवर। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं। हम पढ़ेंगे मैप ऑफ तापी रिवर, उसके बाद जानेंगे facts about Tapi river,
Tapti river की ट्रिब्यूटरीज और ताप्ती रिवर पर बनने वाले डैम्स।
तो इस स्लाइड में हम जानेंगे तापी रिवर के बारे में। जो ये पार्ट है ये है मुल्ताई। मुल्ताई पड़ता है बैतूल डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होती है तापी रिवर और मध्य प्रदेश से होते हुए जाती है महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र से होते हुए एंटर करती है गुजरात में और गुजरात से अरेबियन सी में, और यहीं पे पड़ता है गल्फ ऑफ खंबा। अगर हम तापी रिवर का पाथ देखें तो ये फ्लो कर रही है वेस्ट डायरेक्शन में, और इससे पहले हमने जो भी रिवर्स पढ़ी हैं जैसे कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी,
वो फ्लो कर रही थी ईस्ट डायरेक्शन में।
अगर हम तापी रिवर के नॉर्थ की तरफ देखें तो यहाँ पे पड़ता है सतपुरा रेंज, और अगर हम वेस्ट की तरफ देखें तो यहाँ पे पड़ता है सतमाला हिल्स, और अगर हम ईस्ट की तरफ देखें तो यहाँ पड़ते हैं महादेव हिल्स। आपको इन रेंजेस और हिल्स के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए क्योंकि यूपीएससी ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है। वो आपको इन रेंजेस या हिल्स को दे देगा और बोलेगा अरेंज करो कि कौन सा लेफ्ट पे है कौन सा राइट पे है, तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अगर हम सतपुरा रेंज के ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पड़ते हैं विंध्या रेंजेस, और विंध्या रेंजेस और सतपुरा रेंजेस के बीच में से ही फ्लो होती है नर्मदा रिवर, जिसे हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। अब हम जान लेते हैं तापी रिवर के बारे में कुछ फैक्ट्स। अगर हम इंडिया का मैप देखें तो सेंट्रल इंडिया से स्टार्ट होती है तापी रिवर और ये फ्लो करती है वेस्ट की तरफ। इसके ऊपर पड़ती है नर्मदा रिवर और इसके नीचे पड़ती है गोदावरी रिवर। ये फ्लो करती है गुजरात में से, मध्य प्रदेश में से और महाराष्ट्र में से। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो तापी रिवर है उसके बैंक्स के ऊपर कौन सी सिटी सिचुएटेड है, वो है सूरत सिटी। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है एसएससी के लिए, क्योंकि एसएससी ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछ लेता है। वो क्या करेगा, वो आपको एक सिटी का नाम दे देगा और बोलेगा कि बताओ ये किस रिवर के बैंक्स के ऊपर लोकेटेड है। जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि जो कटक सिटी थी वो महानदी के बैंक्स के ऊपर सिचुएटेड थी। नेक्स्ट है सोर्स ऑफ ओरिजिन। ये ओरिजिनेट होती है मुल्ताई से, जो पड़ता है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में, मध्य प्रदेश। अभी तक जो हमने चार रिवर्स पढ़ी हैं जैसे कृष्णा, कावेरी, गोदावरी और महानदी, ये फ्लो करती हैं ईस्ट की तरफ। लेकिन जो तापी रिवर है, नर्मदा रिवर है और माही रिवर है, ये फ्लो करती हैं वेस्ट की तरफ। जो तापी रिवर है ये मैक्सिमम ड्रेनेज एरिया कवर करती है महाराष्ट्र में। इसका जो ड्रेनेज एरिया है वो है sixty five thousand one hundred forty five square kilometres, जो कि 80% है महाराष्ट्र में। तो ये कवर करती है 282 किलोमीटर्स मध्य प्रदेश में, जिसमें से 54 किलोमीटर्स जो कि है boundary between Madhya Pradesh and Maharashtra. Maharashtra में जो ताप्ती रिवर है ये फ्लो करती है 228 किलोमीटर्स के लिए और उसके बाद एंटर कर जाती है गुजरात में, और गुजरात में ये रन करती है लेंथ ऑफ 214 किलोमीटर्स। गुजरात के बाद जो तापी रिवर है ये एंटर कर जाती है अरेबियन सी में थ्रू गल्फ ऑफ कंबार और पास करती है through Surat city. Next point है, ये फॉर्म करती है एस्ट्यूरी।
अब एस्ट्यूरी और डेल्टा के बीच में डिफरेंस क्या होता है तो मैं आपको समझाता हूँ एक डायग्राम से। इस टाइप का होता है डेल्टा और ये होती है एस्ट्यूरी। जो भी रिवर स्लो स्पीड से चलती हैं उनके साथ जो भी सेडिमेंट्स आते हैं वो यहाँ लास्ट में आके एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाते हैं, जिनकी वजह से डेल्टा फॉर्म हो जाता है। और जो भी रिवर फास्ट चलती हैं तो वो जो अपने साथ सेडिमेंट्स लाती हैं वो डायरेक्टली चले जाते हैं सी में और उसी की वजह से फॉर्म होती है एस्ट्यूरी। तो आई होप आपको इन दोनों के बीच में डिफरेंस समझ आ गया हो। हमने तापी रिवर के मैप में देखा था, यहाँ पे थी सतपुड़ा रेंज, यहाँ पे थी सतमाला हिल्स और यहाँ पे थी महादेव हिल्स। यहाँ ये है मुल्ताई और ये है complete path of Tapi river.
अभी तक जो हमने रिवर्स पढ़ी हैं जैसे कृष्णा, कावेरी, महानदी, गोदावरी, वो फ्लो कर रही थी वेस्ट से ईस्ट की तरफ। तो उनकी जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज आ रही थी वो आ रही थी इस साइड, और जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज आ रही थी वो आ रही थी इस साइड। लेकिन जो ये तापी रिवर है ये फ्लो कर रही है ईस्ट से वेस्ट की तरफ। जो इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज आएंगी वो आएंगी इस साइड, और जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज आएंगी वो आएंगी इस साइड। अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज देखें तो वो है पंजारा, बोरी, गिरना और पूर्णा। और अगर हम कुछ राइट बैंक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज देखें तो वो है गोमाई, अरुणावती, अनर।
तो ये रही ताप्ती रिवर की ट्रिब्यूटरीज। ये हैं right bank tributaries Gomai, Arunavati, Anar, और जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है वो है पंजारा, बोरी, गिरना, पूर्णा। तो सबसे पहले हम स्टडी करेंगे Purna river को। अगर हम मैप के ऊपर देख लें तो ये रही Purna river, ये ज्वाइन करती है लेफ्ट से तापी रिवर को, तो ये हुई लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। जो पूर्णा ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है तापी रिवर की। ये लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है तापी रिवर की। ड्रेनेज एरिया इसका जो है वो है 18,929 स्क्वायर किलोमीटर्स। इसे principal tributary of Tapi river भी कहा जाता है। दूधना ये लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है Purna river की। उसके बाद यलदारी डैम ये भी बिल्ड किया गया हुआ है Purna river के ऊपर। Purna river ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये ओरिजिनेट होती है गाविलगढ़ हिल से। ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन की तरफ फ्लो करती है about 60 kilometres through a hilly area और उसके बाद ये एंटर कर जाती है प्लेन्स ऑफ पूर्णा। यहाँ पे पढ़ते हैं गाविलगढ़ हिल्स। उसके बाद ये वेस्टर्न फ्लो करती है 274 किलोमीटर्स के लिए। उसके बाद तापी रिवर को ज्वाइन कर लेती है एट आदिलाबाद। नेक्स्ट है girna river. जो girna river का नाम है ये ड्राइव किया गया है गॉडेस गिरजा, जिन्हें पार्वती माता भी बोलते हैं। जो गिरना है ये राइज होती है कैम्पीक से, जो कि पड़ता है western Ghat range of Nashik district. उसके बाद ये ईस्ट की तरफ फ्लो करती है अनटिल जमाड़ा। जमाड़ा के बाद ये टर्न कर लेती है नॉर्थ की तरफ और तब फ्लो करती है वेस्ट की तरफ at Nandra to join Tapi river near Nanded. अगर हम girna river को मैप के ऊपर देखें तो ये रही girna river. ये ओरिजिनेट होती है वेस्टर्न घाट से नासिक डिस्ट्रिक्ट में से और ये फ्लो करती है इस पाथ में।
जो गिरना की लेंथ है ये है 260 किलोमीटर, ड्रेनेज एरिया है 10,061 स्क्वायर किलोमीटर्स, जो कि वन सिक्स्थ ऑफ है total catchment area of Tapti river. जो girna river का जो बेसिन है ये लाई करता है डेक्कन प्लेट्यू में। नेक्स्ट है bori river. ये रहा bori river का पाथ। bori river राइज करती है मालेगांव से, जो कि है sub division of north of Nashik district. ये पहले फ्लो करती है ईस्ट डायरेक्शन में, उसके बाद ये टर्न लेती है नॉर्थ डायरेक्शन में to join Tapi river from the left of east of Betawad. इसकी लेंथ है 130 किलोमीटर्स, ड्रेनेज एरिया है 2580 स्क्वायर किलोमीटर्स। नेक्स्ट है panjhra river. Panjhra river originate करती है एक स्मॉल टाउन से जिसका नाम है पिंपलनर, जो कि पड़ता है सह्याद्री हिल्स में। अगर हम तापी रिवर का मैप देखें तो यहाँ पे है पंजारा, यहाँ पे है बोरी और यहाँ पे है गिरना और यहाँ पे है Purna river. ये तीनों की तीनों रिवर पहले ईस्ट की तरफ फ्लो करती हैं और फिर नॉर्थ की तरफ फ्लो करती हैं टू ज्वाइन तापी रिवर। और ये जो तीनों की तीनों रिवर्स हैं ये ओरिजिनेट होती हैं वेस्टर्न घाट में से। panjhra river की जो लेंथ है वो 138 किलोमीटर्स, ड्रेनेज एरिया है 3257 स्क्वायर किलोमीटर्स। नेक्स्ट है gomai river. अगर हम तापी रिवर का मैप देखें, यहाँ पे है सतपुड़ा रेंज और सतपुड़ा रेंज से ये ओरिजिनेट होती है और मर्ज कर जाती है तापी रिवर में आके पराक्षा के 2 किलोमीटर ईस्ट में। तो जो gomai river है इसकी खुद बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, सुसरी, उमराई, तिपरिया, सुखी। नेक्स्ट है aner river. जो aner river ये लॉन्गेस्ट राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है ताप्ती रिवर की। अगर हम फिर से ताप्ती रिवर का मैप देखें तो यहाँ पे थे सतपुड़ा रेंज, यहाँ से स्टार्ट हुई थी गोमाई, गोमाई के बाद आती है एनर। ये भी ओरिजिनेट होती है सतपुड़ा हिल्स में से और ये आके मिल जाती है ताप्ती रिवर में एट होल। जो इसकी लेंथ है ये 74 किलोमीटर्स, ड्रेनेज एरिया है 1702 स्क्वायर किलोमीटर्स और एनर डैम बिल्ड किया गया हुआ है इसी रिवर के ऊपर। नेक्स्ट है हमारी अरुणावती। अगर हम फिर से देखें तापी रिवर का मैप, यहाँ पे थे सतपुड़ा रेंज, यहाँ से हुई थी हमारी स्टार्ट गोमाई और यहाँ पे थी हमारी एनर। और गोमाई और एनर के बीच में यहाँ से सतपुड़ा रेंज में से ही ओरिजिनेट होती है arunavati river और आके मिल जाती है ताप्ती रिवर में एट विरदल। इसकी जो लेंथ है ये है 64 किलोमीटर्स, ड्रेनेज एरिया है 935 स्क्वायर किलोमीटर्स और ये फ्लो करती है ओनली मानसून में। नेक्स्ट है projects on Tapti river. Hatnur dam है जो कि पड़ता है महाराष्ट्र में, ककरापुर और उसके बाद उकाई डैम ये पड़ते हैं गुजरात में, गिरना डैम और दहीगांव वियर जो कि है महाराष्ट्र में। लास्ट स्लाइड में मैंने आपकी प्रैक्टिस के लिए ताप्ती रिवर का मैप रखा हुआ है। यहाँ पे है बीटुल, यहाँ से ओरिजिनेट होती है ताप्ती रिवर, यहाँ पे है गोमाई, यहाँ पे एनर, ये है अरुणावती, ये है पंजारा और ये थी पूर्णा और ये थी बोरी और ये थी गिरना। तो जब भी आपको इसकी सारी ट्रिब्यूटरीज लर्न हो जाएंगी तो आप इस मैप के ऊपर ड्रा कर सकते हैं। तो इतना ही था आज के लेक्चर में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो please subscribe my channel wikistudy. Thank you so much.